Weapon glory pushing for India top 1 title के एपिसोड नंबर 3 के अंदर आप सभी का स्वागत है। एंड आज की इस वीडियो के अंदर आप लोगों को G18 से OP वाले हेडशॉट, टीममेट्स के किल को कैसे चोरी करते हैं एंड और भी काफी ज्यादा चीजें देखने को मिलने वाली है। तो सबसे पहले तो गाइस हम अपना स्कोर वगैरह चेकआउट करवा देते हैं। तो अभी का टाइम पे हमारा 10,000 प्लस स्कोर तो हो चुका है। एंड कल मंडे था तो हम लोगों को 6 नंबर का टाइटल मिल चुका है हरियाणा के अंदर। एंड नेक्स्ट मंडे को हम लोगों को इंडिया का टाइटल भी मिल जाएगा। मेरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर तो मैं अभी टॉप नंबर 1 पे हूँ एंड हरियाणा के अंदर मैं 5th number पर आ चुका हूँ। तो चलिए अब चलते हैं सीधा मैच के अंदर। तो आज के पहले वाले मैच में हम लोगों को बीमा शक्ति के ऊपर बंदे देखने को मिलते हैं। मुझको फायरिंग का साउंड आ रहा था इसलिए मैं पहले ही अपने सेंटिनो को यूज कर लेता हूँ, लेकिन जब मुझको डैमेज लगता है तब पता चलता है कि बंदा मुझको ही डैमेज कर रहा था। एंड ये एक बंदा नहीं था, इसके साथ इसका टीममेट भी था। एंड ये मुझको थोड़ा सा डैमेज करने के बाद मुझ पर रश कर देते हैं, बट मैं सेंटिनो को यूज करके इस साइड में आ जाता हूँ। मेरे पास HP भी नहीं थी एंड ये बंदा मुझ पर रश कर रहा था, इसलिए मैं सेंटिनो को यूज करके इस वाली साइड में आ जाता हूँ। एंड इस बंदे को बढ़िया वाला ओग से हेडशॉट मार देता हूँ एंड फिर साथ ही फिनिश भी कर देता हूँ। एंड पीछे की साइड में आके मेडिकेट करने लग जाता हूँ। एंड मेडिकेट करने के बाद मैं जब वहाँ पे जाके चेकआउट करता हूँ तो वहाँ पे बंदा नहीं होता है, वो भाग जाता है। उसके बाद सेकंड वाला किल हम लोगों को मिलता है रिवर साइड के पास में, जहाँ पे कि मैं व्हीकल से जा रहा था बट मुझको फायरिंग का साउंड आता है तो मैं वहाँ से उतर लेता हूँ व्हीकल के अंदर से। एंड यहाँ पे ये जो बंदा होता है ये किसी और के साथ फाइट कर रहा था, बट मैं इसको पीछे से बढ़िया वाला हेडशॉट मार देता हूँ। बट इसके पास होता है गाइस दिमित्री एंड ये दिमित्री को स्टार्ट कर लेता है। एंड जब मैं इसको फिनिश करने जाता हूँ तो तब तक ही रिवाइव हो चुका था, बट मैं इसको साथ के साथ में किल कर देता हूँ। उसके बाद हमारा थर्ड वाला किल हम लोगों को बिल्कुल ही लास्ट जोन के अंदर देखने को मिलता है। बट यहाँ पे हम बंदे को तो डाउन कर देते हैं एंड साथ में यहाँ पे एक और बंदा था, बट मेरा नेटवर्क यहाँ पे चला जाता है। आप लोगों को रिकॉर्डिंग में दिख रहा होगा ऊपर की साइड में मेरा जो पिंग है वो 999 हो जाता है, वाईफाई के अंदर से नेटवर्क ही चला जाता है। एंड नेटवर्क को आने में 1 से 1.5 मिनट लग जाते हैं। एंड जब मेरा मैच बैक होता है तो मुझको वहाँ पे एक वेपन ग्लोरी स्कोर देखने को नहीं मिलता, सिर्फ रैंक की सीन होती है। लेकिन मैं जब लॉबी में आके चेकआउट करता हूँ तो वहाँ पे मुझको मेरा 100 का पूरा प्लस मिल जाता है वेपन ग्लोरी के अंदर। उसके बाद सेकंड वाले मैच में गाइस मुझको मेरा पहला किल मिलता है पीक के ऊपर, जहाँ पे कि मुझको बंदा पैलेस के अंदर में दिख जाता है। एंड मेरे टीममेट भी इसको किल करने का ट्राई कर रहे थे, बट मैं उनका किल चोरी कर लेता हूँ। इसके टीममेट भी साथ में थे बट उनको मैं किल नहीं कर पाता, उनका किल मेरे टीममेट ले लेते हैं। उसके बाद मेरा सेकंड वाला किल मिलता है गाइस मुझको थर्ड पार्टी से, जहाँ पे कि मैं काफी डैमेज करता हूँ। थर्ड पार्टी वैसे बोल नहीं सकते हैं इसको। तो यहाँ पे गाइस यार दो बंदे खुद ही फाइट कर रहे थे, मतलब एक दूसरे के साथ फाइट कर रहे थे, तो मैं एक को किल निकाल लेता हूँ एंड उसको साथ ही फिनिश भी कर देता हूँ, कहीं दूसरे वाला उसको चोरी ना कर ले। दूसरे वाला बंदा व्हीकल से भागने का ट्राई कर रहा था, उसको भी मैं इजीली डाउन कर देता हूँ। एंड तीसरे वाले बंदे को तो भाई एक दो गोली में ही मैं डाउन कर देता हूँ। मतलब कुल मिला के मैं यहाँ पे 3 किल निकाल लेता हूँ। उसका जो तीसरे वाले का जो किल था वो मुझको थोड़ा सा लेट मिलता है। एंड तभी यहाँ पे चौथा बंदा भी आता है जो कि व्हीकल के अंदर ही था। इसकी व्हीकल को हम फोड़ तो देते हैं बट मेरा जो टीममेट है वो उसका किल भाई मेरे से चोरी कर लेता है। एंड थोड़ी देर बाद एक मॉन्स्टर ट्रक वाले बंदे को जब मैं किल कर रहा था तो वो मुझको किल कर देता है एंड मैं हो जाता हूँ एलिमिनेट। बट ये वाला मैच गाइस हमारे टीममेट जो है वो बोया निकलवा देते हैं।
क्योंकि मेरे तीनों टीममेट बचे हुए थे एंड वही हमको बुया दिला देते हैं। बुया के बाद मेरा रैंक प्लस भी हो जाता है एंड साथ ही मुझको वेपन और स्कोर में ओक के अंदर पूरा 100 का प्लस मिल जाता है। एंड गाइस थर्ड मैच में मैं थोड़ा रिकॉर्डिंग को थोड़ा let start करता हूँ, बट यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते ही मुझको फैक्ट्री के ऊपर एक बंदा देखने को मिलता है। इससे पहले एक किल मेरा चोरी भी हो जाता है जो कि मेरा टीममेट कर लेता है। इस बंदे को मैं बढ़िया वाला हेडशॉट से तो नहीं बट बॉडी शॉट से डाउन कर देता हूँ। एंड यहाँ पे ये अकेला बंदा नहीं था, इसके साथ पूरा इसका एक स्क्वाड था गाइस। एंड मैं अंदर की साइड में जब जाता हूँ तो वहाँ पे एक बंदा मेरे टीममेट को किल कर देता है एंड मैं उसको किल कर देता हूँ। एंड इसको किल करने के बाद मैं अपने टीममेट को रिवाइव करने का सोचता हूँ, बट वहाँ पे एक बंदा मेरे पीछे ही पड़ जाता है। भाई मुश्किल से, बहुत ज़्यादा मुश्किल से मैं अपने टीममेट्स को रिवाइव करता हूँ। एंड लास्ट में वो जो बंदा था वो मुझको भी किल कर देता है, बट मेरे टीममेट जिनको मैंने रिवाइव किया था वो यहीं पे लैंडिंग करके उसको किल कर देते हैं एंड मुझको कर देते हैं रिवाइव। सो रिवाइव होने के बाद मैं सीधा फैक्ट्री पर ही लैंडिंग करता हूँ एंड मैं ऊपर से देखता हूँ कि भाई यहाँ पे पहले से ही ऊपर एक बंदा बैठा है और वो नीचे की साइड में मेरे टीममेट्स को डैमेज कर रहा है। एंड मेरे टीममेट मुझको नॉर्मल रिवाइव करते हैं, इसलिए मेरे पास सिर्फ G18 थी। एंड मैं उतरते ही इसको इतना बढ़िया वाला ओनली रेड हेडशॉट मारता हूँ भाई। एंड इसको हेडशॉट मारने के बाद मैं इसके पास से M14 उठा लेता हूँ। पता नहीं इसके पास ऊपर ही M14 कहाँ से मिली थी इसको पता नहीं यार। एंड इसको किल करने के बाद नीचे की साइड में एक बंदा मेरे टीममेट को फिर से किल कर देता है। एंड मैं जब उसको भाई मारने का ट्राई करता हूँ तो भाई ये तुक्के से मेरा हेडशॉट भी लग जाता है इस बंदे को, बहुत ही बढ़िया वाला। बट इसके बाद पता नहीं कोई बंदा लॉन्च पैड से भाई ऊपर की साइड में आके मुझको भी किल कर देता है। एंड ये मैच हमारा ज़्यादा नहीं चल पाता है, सिर्फ 28 बंदों में ही हमारा पूरा मैच खत्म हो जाता है। हमारे टीममेट भी साथ में ही एलिमिनेट हो जाते हैं। बट इस मैच के अंदर हमारी रैंक होती है 8 की प्लस एंड ओक के अंदर भाई इस वाले मैच में भी हम लोगों को पूरा 100 का प्लस देखने को मिल जाता है। सो गाइस डे 3 के अंदर बस इतना ही, क्योंकि ये वाली वीडियो बनाने में मुझको काफी ज्यादा टाइम लग गया था एंड इतनी ही मैं वीडियो अपलोड कर रहा था क्योंकि भाई क्वालिटी वीडियो बनाने में ज्यादा टाइम लग जाता है। मतलब कि इस वाली वीडियो के अंदर आप लोगों को काफी ज्यादा क्वालिटी देखने को मिली होगी। एंड डे 4 में भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैं ट्राई करूंगा कल ही डे 4 लाने का, क्योंकि अभी थोड़ा सा जल्दी भाई मैं एडिटिंग वगैरह कर लेता हूँ। तो डे 4 के लिए वेट करना, तब तक के लिए बाय बाय।